नमस्ते दोस्तों, मैं हूं nirav trivedi, आपका business consultant and productivity coach. दोस्तों, हम बिजनेस इंप्रूवमेंट के लिए और प्रोडक्टिविटी इंप्रूवमेंट के लिए नए नए videos आपके ला, पास ला रहे हैं। आपने अगर हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर से कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए ताकि उनको भी कुछ सीखने का मौका मिले। दोस्तों, 1935 में बोइंग ने एक 299 नंबर का एक नया जहाज बनाया था, एक एयरक्राफ्ट बनाया था। उसके टेस्टिंग के लिए मेजर हिल को बुलाया गया, जो मेजर हिल यूएस, यूएस एयरफोर्स से बहुत ही काबिल ऑफिसर थे। उन्होंने पूरी टेस्ट ली और टेस्ट के दरमियान ही ये पूरा एयरक्राफ्ट क्रैश हो गया। क्रैश होने के बावजूद बाद पता चला कि उनकी रडर और एलिवेशंस में एक फ्लिप स्विच थी, वो फ्लिप स्विच ऑन करना भूल गए थे। ग्राउंड के स्टाफ से फ्लिप स्विच को ऑन करना भूल गए थे और बहुत बड़ी गलती हो गई। मैंने कहीं पे सुना है कि आपको ठोकर लगती है तो पत्थरों से ही लगती है, पहाड़ों कभी ठोकर नहीं दिया करते हैं। तो गलतियां हमेशा दोस्तों छोटी-छोटी हो जाती है और उसकी जो कीमत है वो बहुत बड़ी चुकानी पड़ती है। और ये जो हो रहा है वो दो चीज़ की वजह से हो रहा है। एक पहला जो मुद्दा है, ये ऐसी गलतियां क्यों होती हैं, तो पहली गलती होती है it is a lack of knowledge. लोगों के पास नॉलेज नहीं होता है काम कैसे करना है, इसकी वजह से ये गलती होती है। और दूसरा जो होता है वो है इनएप्टीट्यूड, यानी यहाँ पे हम अपने आपा खो देते हैं या हम हमारा डिसिप्लिन खो देते हैं और इसकी वजह से यहाँ पे इश्यूज हो जाते हैं, ऐसा कह सकते हैं। दोस्तों, बहुत साल के अनुभव के बाद और बहुत सारी एक्सपर्टाइज होने के बाद भी लोग गलतियां करते रहते हैं और गलतियों का भुगतान भी बहुत बड़ा होता है। अगर आप देखेंगे तो प्रॉब्लम तीन तरह के ही होते हैं, एक सिंपल प्रॉब्लम, एक कॉम्प्लेक्स प्रॉब्लम और एक है कॉम्प्लिकेटेड प्रॉब्लम। अगर एग्जाम्पल से ये तीनों प्रॉब्लम को समझना चाहें तो जैसे खाना ना बनाना, और अगर नहीं आता है तो ये सिंपल प्रॉब्लम है। अगर रॉकेट उड़ाने वाली बात है, कोई स्पेस शटल लॉन्च करने की बात है तो ये कॉम्प्लेक्स प्रॉब्लम हो गया। और एक कॉम्प्लिकेटेड प्रॉब्लम है यानी कि बच्चों को बड़ा करना। जैसे बच्चों को बड़ा करना है तो उसमें अनसर्टेनिटी बहुत है। एक बच्चे को जिस तरह से बड़ा किया हुआ है उसी तरह से, उसी लालन पालन से, उसी मेथड से आप दूसरे बच्चे को भी बड़ा कर पाएंगे और यही रिजल्ट मिलेगा, ऐसा ज़रूरी नहीं है। आमतौर पे ये देखा गया है कि बहुत सारी छोटी-छोटी गलतियां करते हैं और उसकी जगह, उसकी वजह से हमें बहुत सारा भुगतान होना पड़ता है। एक सर्वे के अनुसार पता चला है कि जितने भी हॉस्पिटल्स इंडस्ट्रीज हैं या जितनी भी क्लिनिक्स हैं, वहाँ पे डॉक्टर्स बहुत ऐसी मामूली गलती करते हैं, ह्यूमन एरर्स होती है वहाँ पे, जिसकी वजह से बहुत सारी डेथ हो जाती है। और ये डेथ को प्रिवेंट करने के तरीके अवेलेबल हैं। एक और रिसर्च किया गया है जहाँ पे पता चलता है दो तरह की इंडस्ट्रीज के ऊपर रिसर्च किया गया है, जो कि एक बहुत कॉम्प्लेक्स इंडस्ट्रीज हैं और एक बहुत सेफ इंडस्ट्रीज हैं। कॉम्प्लेक्स इंडस्ट्रीज में एविएशन इंडस्ट्रीज आती है और सेफ इंडस्ट्रीज में कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्रीज आती है। कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्रीज का जो फेलियर रेट है वो point zero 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 one percent है, यानी अगर आप देखेंगे तो शायद पचास हज़ार बिल्डिंग में से एक बिल्डिंग में कोई दिक्कत आ जाती है।
और अगर एविएशन इंडस्ट्रीज देखेंगे जहाँ पे फ्लाइट्स वगैरह की मूवमेंट होती है, फ्लाइट्स के शेड्यूल्स बनते हैं, फ्लाइट्स का टेक ऑफ लैंडिंग होता है, चाहे वो पैसेंजर्स हो चाहे वो कार्गो शीट्स है। अगर कार्गो शिप्स के साथ भी बात करेंगे तो वहाँ पे भी यही शीट्स एविएशन इंडस्ट्रीज में ही गिनी जाती हैं। यहाँ पे सबसे कम है 29 मिलियन में से फेलियर है वन एयरक्राफ्ट, यानी अगर 29 मिलियन फ्लाइट्स हो रही है तो उसमें शायद एक फ्लाइट के अंदर कोई दिक्कतें आ जाती हैं। अगर आप देखेंगे तो ये सारी चीज़ें ऐसी इस तरह से इतनी छोटी गलतियों के साथ उनको अवॉइड करना और इतना अच्छा रिजल्ट ले पाना कैसे मुमकिन होता है, तो यहाँ पे डिसिप्लिन बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। अगर आपकी इंडस्ट्रीज में आपको डिसिप्लिन लाना है तो डिसिप्लिन वैसे नॉर्मली ह्यूमन बींग्स में आता नहीं है। हम लोग अपने इमोशंस, अपने साथ हुई घटनाओं के साथ जुड़े रहते हैं और इसकी वजह से शायद हम थोड़े से लापरवाह भी हो जाते हैं, या फिर ऐसा भी हो सकता है कि काफ़ी टाइम जानबूझ के हम कहीं ना कहीं कोई चीज़ को छोड़ देते हैं और इसका इम्पैक्ट बहुत ज़्यादा आता है और ये चीज़ हमारे कंट्रोल में नहीं है। आमतौर पे ऐसा देखा गया है कि आपको चेकलिस्ट बनाना चाहिए और चेकलिस्ट बनाने से ये सारी चीज़ें हो जाती हैं। अगर मिलिट्री जो बोइंग का मैंने एग्जांपल दिया, वहां पे टू डबल नाइन का जो बोइंग एयरक्राफ्ट क्रैश हो गया, उसमें चेकलिस्ट बनी होती तो वो ऐसा नहीं हो सकता था। डॉक्टर्स अपने ऑपरेशन थिएटर में ऑपरेशन करने से पहले अगर चेकलिस्ट बनाते हैं तो एक रिसर्च के बाद पता चला है कि वो डेथ रेशियो बहुत ज़्यादा कम हो चुका है। अगर आप देखेंगे तो आर्किटेक्ट्स ले लीजिए, सिविल इंजीनियर्स ले लीजिए, एविएशन इंडस्ट्रीज ले लीजिए या कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्रीज ले लीजिए, तो वहां पे मेजोरिटी टाइम वो लोग चेकलिस्ट बना के काम करते हैं। तो चेकलिस्ट एक ऐसा टूल है जो आपकी इंडस्ट्रीज में गलतियों को सुधार देता है, गलती होने ही नहीं देता है और वहां पे आपकी ह्यूमन जो डिपेंडेंसी है उसको भी कम करता है। काफी सारी इंडस्ट्रीज में चेकलिस्ट बनाए बिना काम करते हैं तो प्रोडक्शन में एरर आता है, सेल्स में एरर आता है, मैन्युफैक्चरिंग में डिफेक्ट्स आ जाती हैं, कहीं ना कहीं वो गलती करते ही रहते हैं। तो दोस्तों ये जो पॉइंट था उसको थोड़ा सा इलोबरेट करेंगे। चेकलिस्ट का हमें यूज करना चाहिए, चेकलिस्ट कैसे होनी चाहिए, कैसे चेकलिस्ट कैसे बनाएंगे और चेकलिस्ट कहाँ पे यूज होनी चाहिए। ये हम चेकलिस्ट का जो मेन पर्पज है वो है सेफ्टी, कंसिस्टेंसी और एफिशिएंसी। चेकशीट बनाने के लिए आपको सबसे पहला एक ही पॉइंट का ध्यान रखना है जिसके बेस के ऊपर आपको चेकशीट बनानी है। ये पॉइंट को हम पॉज, पॉज पॉइंट कहेंगे। मान लीजिए बोइंग टू डबल नाइन का पायलट अगर वो चेकलिस्ट लेके ही प्लेन चालू करता था या टेक ऑफ करता था और चेकलिस्ट में वो फ्लिप स्विच के बारे में कहीं पे लिखा होता और वो चेक करते थे तो शायद ये दुर्घटना नहीं होती थी। आमतौर पे अगर आप देखेंगे तो डॉक्टर्स या नर्स अगर कहीं पे ऑपरेशन थिएटर में जा रहे हैं और एक ऑपरेशन में चेकशीट बनी हुई है और ये चेकशीट के हिसाब से वो काम करते हैं तो बहुत सारी चीज़ें ह्यूमन एरर्स जो हैं, जो ह्यूमन एरर्स अवॉइडेबल एरर्स है उसको आप अवॉइड कर सकते हो और रिसर्च ने इसको प्रूव करके दिखाया हुआ है।
अगर आप देखेंगे तो वेंचर कैपिटलिस्ट है, वो कहीं पे कोई कंपनी में इन्वेस्टमेंट भी करते हैं तो पहले चेकलिस्ट बनाते हैं। चेकलिस्ट बना के देखते हैं कि ये कंपनी ने पहले क्या-क्या गलती की है और ऐसी गलती ना हो उसके लिए क्या-क्या कर सकते हैं। ये चेकलिस्ट बनाने के बाद वहां पे इन्वेस्टमेंट होता है। ये इन्वेस्टमेंट करने से आपका इन्वेस्टमेंट सेफ रहता है और वो जो वेंचर कैपिटलिस्ट कंपनी है वो आपको ज्यादा से ज्यादा आउटपुट दे सकती है। ये जो पॉइंट था, यहाँ पे चेकलिस्ट कैसे होनी चाहिए, तो पहले चेकलिस्ट एकदम प्रिसाइज होनी चाहिए और ये कहाँ बननी चाहिए, ये पॉज पॉइंट पे बननी चाहिए, ये पॉज पॉइंट पे यूज होनी चाहिए। पॉज पॉइंट मैंने आपको समझाया कि कहाँ पे रुकना है, कहाँ से वो चेकलिस्ट को यूज करना है, that is a pause point. अगर वो पॉज पॉइंट आपका आइडेंटिफाइड हो जाता है और ये पॉज पॉइंट के ऊपर आप काम करते हैं तो वहां पे चेकलिस्ट का प्रयोग कीजिए। चेकलिस्ट के फॉन्ट अच्छे होने चाहिए, सिंपल एंड कॉन्साइज बनाइए और इतना सिंप्लीफाइड होना चाहिए कि तुरंत कर सकते हैं। अगर पॉसिबल है तो वहां पे ग्राफिक्स का यूज कीजिए, सिंपल ग्राफिक्स का यूज कीजिए कि ताकि आपकी जो चेकलिस्ट बन रही है वो अच्छे से अच्छी बने और अनपढ़ आदमी भी उसको कहीं तक समझ पाए। बहुत बड़ी चेकलिस्ट बनाने की दोस्तों जरूरत नहीं है, चेकलिस्ट शॉर्ट होनी चाहिए, कॉन्साइज होनी चाहिए, स्पीडीली उसको अपडेट कर पाने चाहिए और लोगों को समझ में आए ऐसी होनी चाहिए। दोस्तों ये जो मैंने सारी चीजें बताई है ये इर्द गिर्द घूम रही है चेकलिस्ट के ऊपर, यानी अगर आप चेकलिस्ट इंप्लीमेंट करते हैं तो आपकी इंडस्ट्रीज में आप अपना फेलियर का रेशियो कम कर सकते हैं। चाहे वो सेल्स है, चाहे वो मार्केटिंग है, चाहे वो प्रोडक्शन है, चाहे आप सॉफ्टवेयर कंपनी बना रहे हैं, आप कुछ भी कर रहे हैं, आपको चेकलिस्ट का यूज मैक्सिमम करना चाहिए। आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए कि कहां कहां पे आप चेकलिस्ट का यूज करेंगे और इसकी वजह से आपकी इंडस्ट्रीज में क्या फर्क पड़ेगा, या आपने कहीं और किया हुआ है तो भी मुझे कमेंट बॉक्स में लीजिए, ताकि दूसरे जो दर्शक हैं हमारे उनको पता चले कि चेकलिस्ट कितना इंपॉर्टेंट टूल है इंडस्ट्रीज के लिए। अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। अगर आपने अपने दोस्तों के साथ हमारी चैनल को शेयर नहीं की है तो जरूर से शेयर कीजिएगा और उनको भी सीखने का मौका दे। धन्यवाद।